जय हिंद दोस्तों। दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में। दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे जो आपकी two S T C two signal training centre Goa में आपकी जो भर्ती चलने वाली है दोस्तों, उसमें कितने का batch बनने वाला है, कितनी आपको timing मिलने वाली है दोस्तों, रोड रनिंग होने वाली है, ground रनिंग होने वाली है, कोविड नाइन्टीन की रिपोर्ट के बारे में भी बात करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों सारी जानकारियों को डिटेल से कवर करेंगे। उससे पहले दोस्तों आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ दोस्तों। आप जहां भी हों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और इस बार वर्दी जरूर पाइए दोस्तों। दोस्तों हम बात कर लेते हैं, उससे पहले एक बार हम चार्ट की ओर अपनी नज़र डाल लेते हैं। चार्ट में क्या जानकारियाँ दी गई थी दोस्तों। Rescheduling of unit headquarter Kota requirement rally at headquarters two signal training centre Panaji. दोस्तों आपकी जो भर्ती स्टार्ट है सत्रह जनवरी से बाईस जनवरी के बीच आपकी भर्ती चलने वाली दोस्तों, आपको जैसे पता ही होगा। दोस्तों पहले जो भर्ती का चार्ट जारी हुआ था उसमें आपकी जो भर्ती थी दोस्तों बाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस से लेकर सत्ताईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस के बीच आपकी भर्ती चलने वाली थी दोस्तों, लेकिन कुछ कारणों की वजह से भर्ती को पोस्टपोन कर दिया गया था। उसका जो नया चार्ट जारी किया था दोस्तों सत्रह जनवरी से बाईस जनवरी दो हज़ार बाईस के बीच आपकी भर्ती चलने वाली दोस्तों। इसमें कौन कौन सी ट्रेड की भर्ती चलेगी दोस्तों ये भी हम देख लेते हैं वीडियो के अंदर। दोस्तों जैसे कि आपको पता है सत्रह जनवरी से आपकी भर्ती स्टार्ट है दोस्तों। सत्रह जनवरी को आपकी पहले सोल्जर टेक्निकल की भर्ती चलने वाली है दोस्तों। उसमें पहले आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होने वाला है, फिर फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होने वाला है दोस्तों। दोस्तों सोल्जर टेक्निकल की भर्ती सत्रह जनवरी को है। इसमें ऑल स्टेट के बच्चे वो भारत के किसी भी राज्य से क्यों ना आते हैं भर्ती में पार्टिसिपेट कर सकते हैं दोस्तों। फिर दोस्तों अठारह जनवरी को जो बच्चे इसमें सेलेक्ट होंगे उनका डॉक्यूमेंट एवं मेडिकल चलने वाला है दोस्तों। दोस्तों उन्नीस तारीख की हम बात कर लेते हैं। उन्नीस जनवरी को आपकी सोल्जर जीडी की भर्ती चलने वाली दोस्तों। दोस्तों इसमें पहले आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, फिर फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा दोस्तों। इसमें भी ऑल स्टेट के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वो चाहे भारत के किसी भी राज्य से क्यों ना आते हैं दोस्तों, भर्ती को देख सकते हैं। बीस जनवरी को जो बच्चे इसमें सेलेक्ट होंगे उनका डॉक्यूमेंट एवं मेडिकल चलने वाला दोस्तों। इक्कीस जनवरी की बात कर लें दोस्तों, इक्कीस जनवरी को सोल्जर ट्रेडमैन की भर्ती चलने वाली दोस्तों। इसमें भी ऑल स्टेट के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जो बंदे इसमें सेलेक्ट होंगे बाईस जनवरी को उनको उनका डॉक्यूमेंट एवं मेडिकल चलने वाला है दोस्तों। दोस्तों भर्ती की प्रक्रिया कुछ इस प्रकार रहने वाली है। दोस्तों ये कुछ तस्वीरें हैं जो पिछले साल भर्ती हुई थी उसकी। दोस्तों हम बात कर लेते हैं batch timing एवं रनिंग की दोस्तों। दोस्तों जो आपका आपको पता है कि Arty Centre hyderabad में भी भर्ती चलने वाली चार तारीख से और भर्ती लंबी खिंच जाएगी। उसके बाद सत्रह तारीख से आपकी 2STC में भी भर्ती है एवं फर्स्ट ई एम ई में भी भर्ती है दोस्तों। तो दोस्तों आपको पता है कि भीड़ कम होने वाली है, बच्चे उतनी मात्रा में नहीं पहुंच पाएंगे क्योंकि दो भर्तियां इधर भी चलेंगी और उधर भी भर्ती होने के कारण बच्चे बट जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों आपको जो batch बनने वाला है अस्सी से अस्सी से लेके सौ के बीच में, हंड्रेड परसेंट क्लियर तो नहीं कह सकता, लेकिन मेरा अनुमान है कि अस्सी से सौ के बीच आपका batch बनने वाला है, क्योंकि भीड़ कम होगी और भीड़ कम होगी तो स्वाभाविक बात है batch कम का ही बनेगा दोस्तों। दोस्तों हम timing की बात कर लेते हैं। आपका जो timing है आपको फुल timing मिलने वाला दोस्तों।
गुड के लिए दोस्तों, गुड के लिए आपको पाँच तीस फुल timing मिलेगा एवं सेकंड के लिए दोस्तों आपको पाँच पैंतालीस फुल timing दिया जाएगा दोस्तों। timing की टेंशन ना लीजिए, timing यहाँ फुल ही मिलता है। फर्स्ट के लिए पाँच तीस एवं सेकंड के लिए पाँच पैंतालीस आपको फुल timing मिलने वाला है दोस्तों। दोस्तों हम बात कर लेते हैं रनिंग की। रनिंग आपकी ground रनिंग होने वाली है या रोड रनिंग होने वाली है दोस्तों। दोस्तों यहाँ रनिंग ground रनिंग ही होती है यदि, लेकिन भर्ती के एक दो दिन पहले यदि मौसम ख़राब नहीं हुआ, मौसम सही रहा तो running hundred percent ground running ही होगी, लेकिन यदि मौसम ख़राब हुआ तो रोड रनिंग भी हो सकती है दोस्तों। दोस्तों आपको कौन सी रनिंग पसंद है, रोड रनिंग पसंद है या ground रनिंग पसंद है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। दोस्तों हम कोविड नाइन्टीन के रूल्स की बात कर लेते हैं। कोविड नाइन्टीन की जो R T P C R की रिपोर्ट रहने वाली है वो आपको बहत्तर घंटे के अंदर होनी चाहिए, वो कंपलसरी रहने वाली दोस्तों। उसके बिना आपको एंट्री भी नहीं दी जाएगी गेट के अंदर। इसलिए दोस्तों आप अपनी कोविड नाइन्टीन टेस्ट करवा के जाइएगा। कोविड नाइन्टीन R T P C R की रिपोर्ट आपके पास निगेटिव होनी चाहिए दोस्तों। दोस्तों आपके पास साथ में मास्क एवं सैनिटाइज़र ज़रूर लेके जाइएगा एवं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करिएगा, क्योंकि खुद भी आप स्वस्थ रहें एवं दूसरों को भी स्वस्थ रखें दोस्तों। दोस्तों जानकारी ले कैसी लगी, जानकारी पसंद आई हो तो अभी तक आप हमारे चैनल से जुड़े नहीं हैं तो हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ जाएं दोस्तों, क्योंकि UHQ relation bharti से रिलेटेड सारी अपडेट हमारे इस चैनल में दी जाती है दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।